Good morning student, class 12th maths की हम एक्सरसाइज कर रहे हैं 2.2। अभी तक के हमने वीडियो में क्वेश्चन नंबर 13 तक के सॉल्व कर चुके हैं। आज हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 14 एंड क्वेश्चन नंबर 15। तो आइए हम देखते हैं सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 14 आपके पास गिवन है, if sine in bracket sine inverse 1 by 5 plus cos inverse x equals to 1, then find the value of x. मतलब आपके पास ये गिवन है और आपको किसकी वैल्यू फाइंड करनी है, x की, राइट। ये गिवन है आपके पास। अब देखिए ये सम कई बार एग्ज़ाम में पूछा गया है, या तो ऑब्जेक्टिव में पूछा गया है या फिर 3 या 4 मार्क्स में। क्लियर। अब सम में हमारे पास क्या गिवन है, फंक्शन गिवन है और पर्टिकुलर इसमें जो ये एंगल है, पर्टिकुलर ये जो एंगल है इसकी क्या फाइंड करना है, वैल्यू। ठीक है। अब देखिए सम को सॉल्व करते वक्त सबसे पहले हम क्या करते हैं कि जो सम में गिवन है हम वो लिख देते हैं सबसे पहले। तो देखिए हमारे पास क्या गिवन है, sine in bracket sine inverse 1 by 5 plus cos inverse x हमने एज it is लिखा है इक्वल्स टू 1। अब 1 की प्लेस पे हम क्या लिख सकते हैं, 1 कब कब होता है, साइन 90 पे 1 होता है, कॉस 0 पे भी 1 होता है, टेन 45 पे भी 1 होता है, और भी ऐसे trigonometric function है जिस पे उसकी वैल्यू कितनी होती है 1। लेकिन इन सब में से पर्टिकुलर हमें एक ही लिखना है, तो हम कौन सा फंक्शन लिखेंगे, जो साइन में है। तो साइन में 1 कब होता है, साइन 90 डिग्री पे होता है, साइन 90, लेकिन ये क्या है, डिग्री में है, लेकिन हमें जो एंगल है वो कहीं में चाहिए, रेडियन में। It means इस 1 की प्लेस पे हमने यहाँ से यहाँ तक तो एज it is लिख दिया, लेकिन इस 1 की प्लेस पे हम क्या लिखेंगे, साइन 90, राइट। साइन 90 लिख सकते हैं क्योंकि साइन 90 की वैल्यू कितनी होती है, 1 होती है। क्लियर। अब देखिए जैसे ही हमने साइन 90 लिखा है तो आप देख रहे होंगे कि ये वाला साइन और ये वाला साइन आपस में क्या हो जाएंगे, कैंसिल। मतलब हम लिखेंगे कंपेयरिंग बोथ साइड। तो जब साइन से साइन कैंसिल हो गए तो यहाँ पे बची ब्रैकेट की टर्म और यहाँ केवल क्या बचेगा, only pi by two, right. तो देखिए क्या क्या बचा हम वो लिख लेंगे। यहाँ से बचा sine inverse 1 by 5 as it is लिख दिया, plus sine as it is, Cos inverse x as it is plus यहाँ मतलब इक्वल में पाई बाय टू, वो भी प्लस का। क्लियर? इतनी टर्म बची रिमेनिंग। अब देखिए इस सम में हम क्या करते हैं, राइट। इस सम में हम क्या कर रहे हैं, sine inverse one by five हमने एज इट इज़ लिख दिया कि sine inverse one by five, ये कॉस इनवर्स एक्स यहाँ पर हमने एज इट इज़ लिख दिया कि कॉस इनवर्स एक्स। क्लियर? अब देखिए ये जो दो टर्म है cos inverse one by five minus cos inverse one by five, तो एक टर्म इसी इक्वेशन में मैंने क्या करी प्लस, और एक ही टर्म इसी इक्वेशन में क्या कर दी माइनस। अब मैं ऐसा क्यों कर रही हूँ बताती हूँ। देखिए अगर कोई इक्वेशन लिखी हुई है उसमें मैं प्लस टू और माइनस टू करूँ तो कोई फ़र्क पड़ा है क्या? जितना ऐड कर रही हूँ उतना ही क्या कर रही हूँ सब्ट्रैक्ट, तो इक्वेशन में कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन, लेकिन अगर उस इक्वेशन को कहीं किसी चीज़ में अरेंज करना हो तो वो बहुत काम आ जाता है। तो सेम एज इट इज़ ये दोनों टर्म मैंने एज इट इज़ लिखी, बस मैंने यहाँ पे क्या करा cos inverse one by five और cos inverse one by five एक बार प्लस करा और एक बार माइनस। तो प्लस करने के कारण यहाँ पर क्या हुआ कि आप देख रहे हैं ये वाला जो ब्रैकेट है क्या दिख रहा है, sine inverse one by five plus cos inverse one by five, दोनों दिख रहा है। और इन दोनों के एंगल कितने हो गए अभी वन बाय फाइव। तो मैंने पहले ही बताया था कि साइन इनवर्स एक्स मतलब sine inverse x plus cos inverse x हो तो हमेशा कितना होगा पाई बाय टू। पिछले सम में हमने देखे थे ना कि जब दोनों एंगल सेम हो और साइन कॉस हो तो कितना होगा पाई बाय टू। जरूरी नहीं कि एक्स हो थीटा हो, यहाँ कुछ भी हो, डिजिट भी हो तो भी चलेगा, लेकिन दोनों सेम होनी चाहिए। तो सेम एज इट इज़ आप देख रहे हैं कि यहाँ पे दोनों कितना है वन बाय फाइव, दोनों सेम है। इट मीन्स कि इस ब्रैकेट की वैल्यू हमारे पास कितनी हो जाएगी पाई बाय टू। तो देखिए यहाँ पे लिख दिया हमने पाई बाय टू, राइट। अब ये प्लस माइनस क्या हो गया माइनस, क्योंकि हमने माइनस करा था, ठीक। ये कॉस इनवर्स एक्स हमने एज इट इज़ लिख दिया और इक्वल में क्या था पाई बाय टू, राइट। ये रिमेनिंग पार्ट हमने लिख दिया एज इट इज़। अब आप देख रहे हैं कि यहाँ पे भी पाई बाय टू है और यहाँ पर भी क्या है पाई बाय टू है। या तो इनको लेफ्ट राइट ले जाके कैंसिल कर दो, या फिर आप क्या कर सकते हो डायरेक्ट इसको इससे कैंसिल कर सकते हो। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे क्या बच रहा है कि कॉस चाहो तो ये माइनस का देखिए इसको प्लस कर, इसको माइनस कर दो तो इसको प्लस कर दो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। या इसको आप माइनस लिख दो और इसको प्लस लिख दो तो भी चलेगा। अब देखिए आपके पास क्या बच रहा है यहाँ पे, ये दोनों आपस में कैंसिल हो गए तो यहाँ क्या बचा, ज़ीरो, माइनस का कॉस इनवर्स एक्स और माइन प्लस का cos inverse one by five. आप चाहो तो इसको माइनस कर दो एज it is जो बच रहा है, और इस वाले पार्ट को क्या कर देंगे, प्लस। ये माइनस हो गया और ये प्लस जो रिमेनिंग पार्ट बचा है। क्लियर। अब माइनस टर्म है राइट साइड जाएगी, माइनस टर्म है राइट साइड गई तो काई की हो जाएगी, प्लस की, राइट। मतलब यहाँ बच रहा है कॉस इनवर्स एक्स प्लस का और माइनस टर्म राइट साइड गई तो काई की बच रही है cos inverse one by five. अब आप देख रहे हैं कि ये भी कॉस इनवर्स है, ये भी कॉस इनवर्स है, तो आप आपस में क्या हो जाएंगे, दोनों कंपेयर करेंगे। क्लियर। जैसे ही दोनों को कंपेयर करें तो कॉस इनवर्स से कॉस इनवर्स क्या हो गया, कैंसिल हो गया, कैंसिल हो गया, और आपके पास क्या बचेगा, x equals to one by five. और यही क्या है हमारे लिए आंसर। क्यों? क्योंकि हमें बोला था कि ये वाला जो क्वेश्चन है इस क्वेश्चन को हम पूरा इक्वल लेके चलेंगे और कैलकुलेशन करेंगे और लास्ट में हमें क्या फाइंड करना है, find the value of x. तो यहाँ पे एक्स कितना मिल गया हमारे पास, वन बाय फाइव, और ये क्या हो गया हमारे लिए आंसर, मतलब x equals to one by five answer. Now the next question is question number fifteen. If tan inverse x minus one upon में x minus two plus tan inverse x plus one upon में x plus two equals to pi by four, then find the value of x. क्या फाइंड करना है, x की value. Same as it is question number fourteen जैसा सम है कि वहाँ पर भी हम वो फंक्शन को इक्वल लेके चले थे दोनों। ऐसा नहीं कि हम इसमें पाई बाय फोर प्रूफ करना है, हमेशा याद रखना है कि जब भी किसी फंक्शन की वैल्यू फाइंड करनी हो तो उस फंक्शन को हम पूरा क्या करते हैं, इक्वल लेके चलते हैं, राइट। तो देखिए सॉल्यूशन करते वक्त हमने L H S, L H S it means पूरा के पूरा फंक्शन लेके चल रहे हैं, राइट। क्या है फंक्शन हमारे पास, tan inverse x minus one upon में एक्स माइनस टू, जो कि मैंने एज it is लिख दिया, plus tan inverse x plus one upon में एक्स प्लस टू, वो भी मैंने एज it is लिख दिया, इक्वल में पाई बाय फोर, राइट। अब आप देख रहे हैं कि ये भी टेन इनवर्स है प्लस ये भी टेन इनवर्स, तो आपके पास tan inverse x plus tan inverse y का फॉर्मूला होता है। क्या फॉर्मूला होता है? फॉर्मूला होता है tan inverse x plus y divided by one minus x y, ये फॉर्मूला होता है। It means the value of x is x minus one upon में x minus two and the value of y is x plus one upon में x plus two.
ठीक है, तो ये सारी वैल्यूज़ हम इस फॉर्मूले में पुटअप कर देंगे। इट मीन्स जहाँ जहाँ x आएगा वहाँ वहाँ हम रखेंगे x minus one by x minus two, and जहाँ जहाँ y आएगा वहाँ वहाँ हम रखेंगे x प्लस वन अपॉन में x प्लस टू। क्लियर? अब देखिए tan inverse as it is लिखा, in bracket x plus y, तो x की प्लेस पे मैंने रखा x माइनस वन अपॉन में x minus two plus y, y की प्लेस पे रखा x प्लस वन अपॉन में x plus two divided by one minus, तो वन लिखा माइनस कितना आ जाएगा एक्स वाई, तो x माइनस वन अपॉन में x माइनस टू इंटू में x प्लस वन अपॉन में x प्लस टू। कुछ नहीं करा, वैल्यू पुटअप करी, राइट। अब हम हमें क्या करना है, कैलकुलेशन करना है, ठीक है। आप अगर अगर देखेंगे तो ये टेन इनवर्स मैंने एज इट इज़ लिखा, यहाँ ऊपर वाले में एलसीएम लिया तो कितना आया x minus two x plus two, right. फिर मल्टीप्लाई करा, मतलब ये इसका एलसीएम है, डिवाइड में सेम एज इट इज़, तो दोनों के एलसीएम आपस में क्या हो गए, कैल्शियम, मतलब दोनों के डिवाइड के जो एलसीएम है आपस में क्या हो जाएंगे, सबसे पहले तो कैंसल, राइट। अब देखिए ए ऊपर की तरफ का हम कैलकुलेशन करके बता रहे, x माइनस वन में मल्टीप्लाई करा x प्लस टू का, राइट, और x प्लस वन में हम मल्टीप्लाई, मतलब इसका मल्टीप्लाई यहाँ हो जाएगा और इसका मल्टीप्लाई यहाँ, क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो कितना आ जाएगा x माइनस वन में x प्लस टू का करा तो करके देखते, x square plus two x minus x minus two हो गया दोनों का मल्टीप्लाई। अब x प्लस वन में x माइनस टू का करा, plus x square plus x minus two x minus two, right. अब देखिए अब क्या क्या टर्म कैंसिल हो रही, ये प्लस का टू एक्स और माइनस का टू एक्स कैंसिल, ये माइनस है यहाँ पे, है ना, साथ में ये प्लस एक्स और माइनस एक्स कैंसिल, क्या क्या बच रहा है, एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर, कितना हो गया टू एक्स स्क्वायर, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है, clear, two x square, right. साथ में यहाँ पर क्या है, minus two minus two minus four, मतलब न्यूमरेटर पार्ट का हमने क्या करा, कैलकुलेशन करा, मतलब जो एलसीएम दोनों टर्म का आया न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का, वो आपस में कैंसिल हो जाएगा।
न्यूमरेटर पार्ट का हमने कैलकुलेशन करा तो फाइनली कितना मिला, two x square minus four divided by, अब डिवाइडेड बाय इट मीन्स हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, डिनोमिनेटर की। तो डिनोमिनेटर की हम वैल्यू निकालेंगे तो हमारे पास जो एलसीएम आएगा उसका मल्टीप्लाई हम किसमें करेंगे, वन में। तो आप देख रहे हैं कि x plus two x minus two, it means x square minus four होगा direct, a plus b a minus b, तो ये हो गया x square minus four, one में मल्टीप्लाई कर दिया, साथ में माइनस क्या है x plus one x minus one, तो ये आएगा एक्स स्क्वायर माइनस वन, लेकिन बाहर माइनस होने के कारण ये माइनस का एक्स स्क्वायर प्लस वन आएगा, तो ये आपस में क्या हो गया cancel, plus four minus four plus one it means minus three. तो डिनोमिनेटर का कैलकुलेशन आपको पता चल गया, क्लियर। ये तो हमारे पास एल एच एस पार्ट का आंसर आ गया। आप चाहो तो दोनों पार्ट इक्वल लेके चल सकते हो। आर एच एस कितना है, पाई बाय फोर, इसको हम क्या लिख सकते हैं, टेन इनवर्स वन। अब एल एच एस और आर एच एस में आप देख रहे हैं ये भी टेन इनवर्स है, राइट। सपोज अगर आप दोनों इक्वल लेके चलेंगे तो पाई बाय फोर हम कब लिख सकते हैं, टेन इनवर्स वन पे, तो टेन इनवर्स से टेन इनवर्स क्या हो गया, कैंसल। तो आपके पास ये क्या बच रहा है, two x square minus four upon में माइनस थ्री इक्वल्स टू क्या बचेगा, वन। आ गई ये इक्वेशन, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब हमें क्या करना है, कैलकुलेशन करना है। तो देखिए टू एक्स स्क्वायर हमने एज इट इज़ लिखा, माइनस फोर भी हमने एज इट इज़ लिखा, डिवाइड में माइनस थ्री था, वन के साथ मल्टीप्लाई में गया तो कितना हो गया, माइनस थ्री। ये इक्वेशन आ गई। अब आप देख रहे हैं, देखिए two x square minus four right side जाएगा तो काय का हो जाएगा, प्लस फोर। तो ये देखिए फोर माइनस थ्री कितना बच रहा है, वन, राइट। अब यहाँ पे कितना बच रहा है, वन बच रहा है, मतलब two x square equals to one बचा। तो ये हो जाएगा x square equals to one by two, जो कि मैंने यहाँ लिख दिया x square equals to one by two, clear, one by two आ गया। अब यहाँ पे तो क्या है, स्क्वायर है, स्क्वायर है तो यहाँ पे क्या लग जाएगा, रूट, मतलब वन बाय रूट टू। लेकिन अगर स्क्वायर है और रूट लगता है मतलब वो वैल्यू कितनी बार निकलेगी रूट के बाहर, दो बार, वो भी कई के कारण, रूट के कारण, प्लस और माइनस में। इट मीन्स कि x की वैल्यू कितनी आ रही है, plus minus one by root two, जो कि यहाँ पर है। अब आप ध्यान देना है कि अगर आप प्लस माइनस नहीं लगाते हैं और x equals to only one by root two लिखते हैं तो यहाँ पर आपके मार्किंग कट हो जाएँगे, क्योंकि इस हिसाब से यहाँ पे x की कितनी वैल्यू आ रही है, दो, एक प्लस का वन बाई रूट टू और एक आ रहा है माइनस का one by two. It means कि अगर आप केवल एक ही वैल्यू लिखते हैं, इट मीन्स आपने एक वैल्यू छोड़ दी तो आपकी मार्किंग कट हो जाएगी। इसलिए आपको ध्यान से, बी केयरफुली, हमेशा यहाँ पे ध्यान देना है कि अगर स्क्वायर राइट साइड जाता है रूट में जाता है तो उसकी वैल्यू दो आएगी, प्लस और माइनस। तो यहाँ पे इस सम का हमारे पास आंसर कितना आ गया है, x equals to plus minus one by root two, और ये क्या हो गई, आंसर हो गया। Thank you.